फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम जानेंगे Magtapp App के बारे में। Magtapp एक बड़ा ही उपयोगी ऐप है। अगर आप एक शिक्षक हैं या एक विद्यार्थी हैं तो यह ऐप आपके लिए बड़ा ही उपयोगी हो सकता है। अगर आपको अंग्रेजी में कहीं पर भी कोई समस्या आ रही है तो इस ऐप के माध्यम से आप बहुत ही आसानी से अपनी समस्या का निवारण कर सकते हैं। साथ ही अगर आपको कोई बुक ऑनलाइन पढ़नी है तो यह ऐप आपको पढ़ करके सुनाएगा, आपको उसको पढ़ने की भी आवश्यकता नहीं होगी। तो क्या है Magtapp App, कैसे आप इसको इंस्टॉल करेंगे और किस प्रकार से आप इसको यूज करेंगे, इसके बारे में आज इस वीडियो में हम जानेंगे। मैं पीसी उपाध्याय digital duniya A2Z में आपका स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आइए हम जानते हैं कैसे आप गूगल प्ले स्टोर से Magtapp App को डाउनलोड करेंगे।
सबसे पहले देखिए गूगल प्ले स्टोर में यहाँ पर हम टाइप करेंगे Magtapp, और जैसे ही आप Magtapp टाइप करेंगे तो देखिए Magtapp PDF reader and browser आपके सामने यहाँ पर दिखाई देगा। यहाँ पर देखिए Magtapp का जो ये ऐप है इसमें देखिए बासठ एम बी का होगा और इसमें दस लाख से अधिक डाउनलोड हो चुके होंगे। तो यहाँ पर देखिए ग्रीन जो इंस्टॉल का बटन है इसमें हम क्लिक करेंगे और इस प्रकार Magtapp का जो ये पीडीएफ रीडर का ऐप है ये हमारे सामने डाउनलोड हो रहा है और हमारे डिवाइस में ये यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है। तो जैसे ही ये इंस्टॉल होगा इसके बाद देखिए ओपन का जो ये ग्रीन टैब है इसमें हम क्लिक करेंगे तो हमारे सामने Magtapp का ऐप ओपन हो जाएगा। तो ये देखिए इसका सबसे पहले यहाँ पर आपको इंटरफेस दिखाई देगा, एवरीथिंग वन टैब। तो ये देखिए इसके बारे में ये बता रहा है कि इस ऐप के माध्यम से आप क्या-क्या कर सकते हैं। तो ऑन मोड में क्या करेंगे, ऑफ मोड में क्या करेंगे। अब सबसे पहले हमें यहाँ पर लैंग्वेज सेलेक्ट करनी होगी, हिंदी, इंग्लिश, बांग्ला, मराठी आदि, आप बहुत सारी लैंग्वेज यहाँ पर हैं। तो यहाँ पर अभी हम हिंदी सेलेक्ट कर लेते हैं। अब उसके बाद देखिए कंटिन्यू विद गूगल, फेसबुक या स्किप लॉगिन भी हम यहाँ पर कर सकते हैं, या इसमें हम लॉगिन कर सकते हैं साइन अप करके। तो हम यहाँ स्किप लॉगिन कर दे रहे हैं। तो ये देखिए हमारे सामने Magtapp का ऐप ओपन हो चुका है। तो यहाँ पर देखिए मुख्य फीचर इसके क्या क्या है। पहला है बुक्स का और दूसरा यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स का है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम कोई भी बुक यहाँ पर देखेंगे, बहुत सारी बुक्स यहाँ पर है। तो आप कोई भी बुक यहाँ पर इसमें से डाउनलोड कर सकते हैं और उस बुक को यहाँ पर पढ़ भी सकते हैं। तो ये था इसका बुक्स और डॉक्यूमेंट्स का यहाँ पर सेक्शन। बैक जाएंगे तो यहाँ पर देखिए दूसरा इसमें ऑप्शन है image dictionary का। तो देखिए अब हम यहाँ पर सबसे पहले इसकी image dictionary का उपयोग करना जानेंगे। जैसे ही आप image dictionary में क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे। एक ये ऑन का आपको ग्रीन बटन दिखाई दे रहा होगा, इसको आप ऑन भी कर सकते हैं और ऑफ भी कर सकते हैं। तो देखिए अभी हमने ये ऑन किया है तो आपके सामने देखिए ये कि मैग्नीफायर आ जा रहा है, इसीलिए इसका नाम Magtapp रखा गया। तो ये कि देखिए जैसे ही आप अपने किसी भी डॉक्यूमेंट में इस मैग्नीफायर को ले जाएंगे तो ये देखिए अंग्रेजी का बहुत ही आसानी से उसको हिंदी में ट्रांसलेट कर दे रहा है। कहीं पर भी देखिए यहाँ पर अभी हम गूगल में गए हैं तो इनकम टैक्स से संबंधित यहाँ पर हमने ब्राउज किया है। तो यहाँ पर देखिए जैसे ही आप इसके ऊपर यहाँ पर इस मैग्नीफायर को ले जा रहे हैं तो इसके ऊपर केवल ले जाने की देर है और पूरा जो ये टेक्स्ट है ये आपका ट्रांसलेट हो जाएगा। तो देखिए बहुत ही आसान ऐप है ये और बहुत ही जादुई तरीके से काम करता है। तो जैसे ही आप किसी भी टेक्स्ट में इसको ले जाते हैं, चाहे आपके मोबाइल में कहीं पर भी आप जाएँ तो यहाँ पर आपको केवल इसको ऑन करना होगा मैग्नीफायर को। तो जैसे ही ऑन किया तो यहाँ पर आप देखिए, और इसका जो लैंग्वेज है ट्रांसलेट ऑल, english से हिंदी में अभी हमने सेलेक्ट किया है तो इसको हम चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारी लैंग्वेज है, पहली बार आपको इनको डाउनलोड करना होगा। तो देखिए english यहाँ पर डाउनलोड है, अब हम हिंदी को भी डाउनलोड कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए ट्रांसलेट ऑफलाइन में हमने यहाँ पर नीचे डाउनलोड का बटन है, तो इसमें जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो हमारा ये दूसरी लैंग्वेज भी यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी। यहाँ पर बहुत सारी लैंग्वेज हैं, गुजराती देखिए, कन्नड़ा, मलयालम, मराठी, नेपाली, उड़िया, तो बहुत सारी लैंग्वेज यहाँ पर हैं। इनमें से आप कोई भी लैंग्वेज डाउनलोड कर सकते हैं और बहुत आसानी से अपने टेक्स्ट को उसमें ट्रांसलेट कर सकते हैं, english से चाहे हिंदी में, हिंदी से चाहे english में करें या अन्य भाषाओं में करें। तो देखिए अब हमने हिंदी भी यहाँ पर डाउनलोड कर लिया है। तो अब हम आकर के यहाँ पर आगे देखिए, देखेंगे किस प्रकार से आप हिंदी का टेक्स्ट पढ़ेंगे। तो अब हमने देखिए हिंदी और यहाँ पर english सेलेक्ट कर लिया। हिंदी से किस में ट्रांसलेट करेगा, english में। तो चलिए हम कहीं पर भी चले जाते हैं। देखिए यहाँ पर हम गूगल प्ले स्टोर, गूगल में चले गए हैं और गूगल में हमने यहाँ पर देखिए भारत एक खोज नाम की जो पुस्तक है उसके बारे में यहाँ पर सर्च किया तो गूगल में देखिए ये किताब आ रही है। अब हमें इसका english में ट्रांसलेट करना है तो ये देखिए मैग्नीफायर को हम इसके ऊपर ले जाएंगे और ये देखिए इसको ये english में ट्रांसलेट कर देगा, क्योंकि हमने हिंदी टू english को यहाँ पर सेलेक्ट किया। तो देखिए जैसे इसके ऊपर मैग्नीफायर ले गए तो इसने पूरा टेक्स्ट यहाँ पर ट्रांसलेट कर दिया। इसी प्रकार नीचे देखिए कहीं पर भी आप इस मैग्नीफायर को ले जाएंगे, अभी हमारे सामने हिंदी में यहाँ पर टेक्स्ट है तो इसके ऊपर हम जैसे ही ले जाते हैं तो इसको तुरंत ही वो यहाँ पर देखिए english में उसको बदल दे रहा है। तो देखिए कितना आसान app है, आपकी हिंदी और अंग्रेजी की कहीं पर भी कोई भी समस्या है तो उसके लिए ये चुटकियों में उसका समाधान कर सकता है। अब देखिए यहाँ पर हम इसका एक और फीचर देखते हैं। ये तो अभी हमने image dictionary का उपयोग किया था। अब देखिए दूसरा इसका फीचर्स क्या है, जैसे ही आप कोई टेक्स्ट ओपन करते हैं, कोई बुक ओपन करते हैं, यहाँ देखिए अभी हम एक बुक को ओपन कर रहे हैं तो हमारे सामने देखिए ये बुक ओपन हो चुकी है। तो अब यहाँ पर पढ़ते पढ़ते अगर आपको किसी भी शब्द की ज़रूरत पड़ती है तो वहाँ पर देखिए जैसे ही आप उसमें टैप करेंगे तो तुरंत आपको यहाँ पर उसका अर्थ चित्र के साथ यहाँ पर आपको दिखाई देगा। देखिए फॉलोइंग में हमने जैसे ही टैप किया तो पीछा करना साथ में यहाँ पर चित्र सहित दिखाई दे रहा है। इसी प्रकार से देखिए यहाँ पर दो मोड हैं, ऑफ और ऑन का। तो मैग्नीफायर को हम ऑफ कर सकते हैं और ऑन कर सकते हैं। इससे हम बैक जाएंगे। देखिए अभी हमारा मैग्नीफायर ऑफ है, अब हम इसे ऑन कर देते हैं। तो जैसे ही हमने ये ऑन किया तो यहाँ पर देखिए हमारे सामने ग्रीन बटन ओपन हो जाएगा। अब अगला शब्द देखिए क्लासिफिकेशन है, तो जैसे ही हम इसमें उंगली रखेंगे, टैप करेंगे तो देखिए क्लासिफिकेशन उसका अर्थ आ गया वर्गीकरण, और नीचे चित्रों के माध्यम से भी वर्गीकरण क्या होता है उसको यहाँ पर समझाया गया है। जबकि अगर हम पहले इससे पहले कहीं पर कोई शब्द का अर्थ जानना चाहते हैं तो dictionary ओपन करनी पड़ती या गूगल में जा करके हमें सर्च करना पड़ता। ये देखिए एक्रोबेट हमने किया तो उसका अर्थ आ गया कलाबाज, और कलाबाज कौन है जिसका चित्र भी दिखाई दे रहा है। तो जैसे ही देखिए इसी प्रकार हमने यहाँ पर अगर इसको ऑफ कर देंगे तो अब क्या होगा, ये ऑफ करेंगे तो ये इसको कॉपी करेगा। नीचे देखिए क्लासिफिकेशन ग्रीन कलर में दिखाई दे रहा है, तो उसमें हम जैसे ही टैप करेंगे तो देखिए हमारे सामने इसका अर्थ यहाँ पर आ जाएगा और साथ में आपको चित्र भी दिखाई देंगे।
अगला शब्द देखिए, यहाँ पर हमने सॉफ्टवेयर में क्लिक किया तो जैसे ही देखिए ऐप में क्लिक किया तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर ऑपरेटिंग सिस्टम का पार्ट है, उसके बारे में चित्र सहित यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसी प्रकार से देखिए हम इसको मैग्नीफायर को ऑन भी कर सकते हैं और ऑफ भी कर सकते हैं और जैसे ही उस शब्द में टैप करेंगे तो देखिए उसको यहाँ पर वो चित्र सहित आपके सामने दिखाएगा। तो ये इसका दूसरा फीचर था। आइए अब हम एक इसका तीसरा फीचर देखते हैं। देखिए अब हमारे सामने ये बुक है तो अब इसको ये पढ़ के सुनाएगा। तो किस प्रकार से इसको पढ़ेगा?
Important note, please paste this note on the top of all ebooks. Please use the following classifications in the names of ebooks that you input or currently have on your hard drive. 1. Ebooks are Adobe Acrobat PDF files or Tomb Raider type only. Do not name text files ebooks, no matter how long your lines are. 2. In parenthesis within the name, type ebook type, class 3, in the type space put the format, either PDF or Tomb Raider. In the class space, put the classification of the book. Classifications are biography, children, fiction, food, games, government, health, internet, martial arts, mathematics, other, programming, reference, religious, science, cyber, sex, and software.
तो देखिए इस प्रकार ये टेक्स्ट जो भी आप इसके सामने आएगा उसको line to line he पढ़ेगा। अब देखिए सेटिंग से हम इसकी pitch को, जो इसकी साउंड है उसकी पिच को कम या ज़्यादा कर सकते हैं और उससे भी इसको बदल सकते हैं।
This new standard is accepted by Fink. This new standard is accepted by Fink Proof. This new standard is accepted.
साथ ही देखिए हम इसकी सेटिंग में जाकर के वॉइस स्पीड को भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं और अपने अनुसार इसको आसानी से सुन सकते हैं। साथ ही देखिए नीचे सेटिंग में इसका ये कलर दिख रहा है टेक्स्ट का, तो इसको हम हाईलाइट किससे करेंगे, इस कलर को भी यहाँ पर हम इसको चेंज कर सकते हैं और जिस कलर में हम अपने टेक्स्ट को देखना चाहें और जैसे ही पढ़ते जाएगा ये आगे बढ़ता जाएगा।
Host ebook conversions from plain text to PDF and Macquarie is one of the largest groups currently scanning ebooks. It helps people searching for these files to find them more easily.
आइए अब हम इसका एक अगला फीचर यहाँ पर देखते हैं। अब देखिए यहाँ पर हिंदी में आप न्यूज़ सुनेंगे तो यहाँ पर हम देखिए किसी भी browser में जा कर के हिंदी की न्यूज़ को ओपन कर रहे हैं तो देखिए हमारे सामने ये हिंदी की न्यूज़ ओपन हो गई है और इस हिंदी की न्यूज़ को हमने यहाँ पर देखिए सेलेक्ट कर लिया है। तो अब ये इसको पढ़ करके सुनाएगा, तो आइए सुनिए।
दुनिया भर में एक बार फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लहराया अपना परचम, जाने किस बारे में हम कर रहे बात।
नई दिल्ली, दुनिया भर में एक बार फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लोकप्रियता के मामले में अव्वल आए हैं। ग्लोबल पॉपुलैरिटी के मामले में 13 दिग्गज नेताओं को काफी पीछे छोड़ते हुए उन्होंने 71 फीसदी अप्रूवल रेटिंग हासिल की है।
इस प्रकार देखिए आपके सामने जो भी टेक्स्ट आएगा इसमें, चाहे वो हिंदी में हो या english में या किसी भी भाषा में, जैसे ही आप प्ले बटन में क्लिक करेंगे तो आपके सामने यह उसको पूरा आर्टिकल पढ़ करके सुनाएगा। चाहे आर्टिकल हो या किताब, आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। तो जैसे ही आप इसको टैप करेंगे तो आपको ये पूरा पढ़ के सुनाएगा। ये भी इसका एक अनूठा फीचर है। तो आइए अब हम इसके कुछ अन्य फीचर्स के बारे में जानते हैं। सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पर देखिए सेटिंग में आप इनके बुक मार्क्स कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। इसी प्रकार इसकी सेटिंग में ऐप ट्यूटोरियल भी दिया है और बहुत सारी सेटिंग्स यहाँ हैं, तो आप अपनी सुविधा के अनुसार इन सेटिंग्स को चेंज कर सकते हैं। इसी प्रकार देखिए लेफ्ट टॉप कॉर्नर में यहाँ पर प्रोफाइल का जो साइन है, इसमें जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी देखिए बहुत सारी चीज़ें इस ऐप में दी गई हैं, जैसे टेक नोट्स का भी एक बहुत बढ़िया यहाँ पर फीचर है। इसी के साथ वीडियो कोर्स भी इसमें दिए गए हैं और भी नीचे देखिए बहुत सारे फीचर्स हैं। तो इसका मैग नोट भी एक बहुत ही उपयोगी है। तो जैसे ही आप इसके मैग नोट को ओपन करेंगे तो यहाँ पर देखिए इसमें कुछ भी आप नोट्स बना सकते हैं, कहीं पर भी आपको दूसरी जगह लिखने की आवश्यकता नहीं है और उसको यहाँ पर सेव भी कर सकते हैं। इसी प्रकार से आप इसमें कोई भी चेंजेज कर सकते हैं और कोई भी नोट इसमें नया बना सकते हैं और जैसे ही आप इसमें नोट बनाएंगे तो वो नोट यहाँ पर हमेशा के लिए सेव हो जाएगा। इसी प्रकार देखिए जब आपको कोई भी नया नोट बनाना है तो न्यू नोट में आप क्लिक करेंगे और उसको यहाँ पर टाइप भी कर सकते हैं। साथ ही देखिए यहाँ पर गूगल वॉइस में क्लिक करके आप बोल करके भी बहुत ही आसानी से अपने नोट्स बना सकते हैं, उसको सेव कर सकते हैं और उसको यहाँ पर सुन भी सकते हैं। तो इस प्रकार से इसका जो मैग नोट है ये भी एक बहुत ही अच्छा फीचर है, अवश्य आपको इसका उपयोग करना चाहिए और इसके माध्यम से आप अपनी सारी चीज़ें यहाँ पर एक जगह पर मैग नोट में सेव कर सकते हैं। इसी प्रकार देखिए यहाँ पर माई प्रोफाइल में और भी बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, आप यहाँ पर कुछ भी डाउनलोड कर सकते हैं और भविष्य के लिए उसको उपयोग में ला सकते हैं। तो आपको अवश्य इन फीचर्स को उपयोग में लाना चाहिए। इसी प्रकार देखिए माई प्रोफाइल से बैक जाएंगे तो यहाँ पर आपको हर प्रकार की न्यूज़ भी मिल जाएंगी और आप इन न्यूज़ को यहाँ पर पढ़ सकते हैं और उनको सुन भी सकते हैं।
फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हमने जाना Magtapp App के बारे में। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक इस वीडियो को शेयर करें। और अगर आपको Magtapp यूज करने में कोई कठिनाई आ रही है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, तुरंत आपको उसका रिप्लाई दिया जाएगा। और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके सामने दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस करें, ताकि जब भी मैं कोई इस प्रकार का उपयोगी नया वीडियो लेकर के आऊं तो तुरंत उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके यूट्यूब में पहुंच सके।